फैमली वेग्राउंड अच्छा होने से बेटा अच्छा होगा जरूरी नहीं है लेकिन मैं पुलक सागर आपको कहता हूं कि आपको यह अपनी बेटी की साधी करना है उसके हाथ पी ले करना है उसका रिष्टा ले करके जाना है तो ना घर देखना ना परिवार देखना ना आप यह देखना कितना कमाता है आप तो यह देखना कि जिस लड़के से अपनी लड़की की साधी कर रही हूं उसके दोस्त कैसे है उसके यार कैसे है उसके मित्र कैसे है अरे पिता जैसा है बेटा बैसे होगा कोई जरूरी नहीं है माता जैसी है बेटा बैसे होगा कोई ज किसके साथ उठता है किसके साथ बैठता है कहां जा माबाप से चिपके काम करते हैं लड़के माता पिता को पता नहीं चलता दोस्त सड़तों पे बाहर क्या करते हैं किसी भी बेटी की साधी करो तो लड़के के दोस्तों के बारे में जानकारी जरूर लेना यदि लड़का आदमी जैसे मावाप होते हैं बैसा नहीं होता जैसे दोस्त होते हैं आदमी बैसा हुआ करता है ध्यान रखिए मानने वर एक सीख दी है मैंने आपको इस पर कोई ध्यान नहीं देता है आप बताईए ना एक बेटा सही गलत किसकी बज़े से होता है बाप की बज़े से मा की बजय से नहीं मेरे छायता है कि मेरा बेटा सराव न पिए ऐंड़ारे ये лон जोर ने भी सपना नहीं देखा होगा कि मेरा बेटा चोर वने कोई माबाप औलात को चोर नहीं बनाते हैं कोई माता पिता औलात को जूट बोलना नहीं सिखाते हैं कोई माता पिता शराब पीना नहीं सिखाते हैं कोई माता पिता सिगरेट पीना नहीं सिखाते हैं सिगरेट पीने वाला बाप भी चाहता है कि मेरा बेटा सिगरेट ना पी ध्यान रखन मानिवर मालुमें सिगरेट पीना कौन सिखाता है दोस्त सिखाते है सबसे पहले शराब पीना रिस्तेदार या माबाप ने नहीं सिखाया शराबी बाप भी नहीं सिखाता है कि बेटा तू पी ले ध्यान रखना लेकिन सबसे पहले शराब पीना कोई सिखाता है तो दोस्त सिखाया करते हैं सबसे पहले हाथ में सिग्रेट आई तो माँ बाप और भाई के द्वारा नहीं एक दोस्त के द्वारा हमारे हाथ में सिग्रेट आती है एक दोस्त के दोरा हमारे जीवन में गलत चीज़ें आती हैं और जब आदमी का स्टेटस ऐसा बन गया है सिगरेट नहीं पिए शराब नहीं पिए तो कहते हैं अरे कहां पिछड़ा हुआ आदमी दुनिया चांद पे पहुँच गई तू अगर बत्ती में लटका है ध्यान र करती है लिकिन ऐसे दोस्तों की संगती ना करो जो हमारी जिन्दगी को बरबात करके रख दिया करते हो आप सोचिए जीवन में संगती का बहुत असर पड़ता है एक पानी की बून जो आकास से गिरती है और यदि वही पानी की बून किसी नीम के पेड़ में चली जाए तो उसका स्वाद कैसा हो जाता है मेरे भाई बताइए कड़वा हो जाता है नीम जानते हैं नहीं जानते हैं तो बोलो ना जानते हैं नहीं तो मैं समझता तुम कुछ जानते ही नहीं हो एक नीम के पेड़ में चला जाए तो स्वाद उसका कड़वा हो जाता है वही पानी की ब वही पानी की बूंद यदि साप के मुख में चली जाए तो हला हल जहर बन जाया करती है वही पानी की बूंद नाली में चली जाए तो गंदी नाली हो जाती है वही पानी की बूंद यदि समंदर में गिर जाए तो खारी हो जाती है वही पानी की बूंद यदि सीपी के मुँ में चली जाए तो मोती बन करके निखर जाया करती है बूंद एक ही है ये इतने रूप क्यों हुए उस बूंद के संगती के कारण से किसकी संगती करी उसने मोती बना सीप की संगती से और जहर बना साप की संगती से ध्याना रखे